नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल भगवान लोग पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें दोस्तों अगर आप अपने जीवन में गरीबी दरिद्रता भाग्य का साथ ना मिलना या परियाप्त धन न आने की वजह से परेशान चल रहे हैं अगर आपको शक है कि आपके पीछे कोई बुरी आत्मा लगी हुई है किसी ने आपके उपर काला जादू करवा रखा है आपक की हजारों साल पहले से इस्तमाल होते आए हैं जो ठोटके आज हम आपको बताने जा रहे हैं वह नीमबू के नीमबू का इस्तिमाल करके उसे आप अपनी हर समस्या का समाधान पा सकते हैं अगर आप जोतिश शास्त्र या वास्तुशास्त्र शास्त्र की किताबों का अध् अध्याय आपको मिल जाएंगे नौकरी पाने के लिए। अध्याय आपको वास्तु शास्त्र और ज्योतिश शास्त्र की किताबों में मिल जाएगी, तो अगर आपका भाग्य हो चुका है, आपके घर पर ऐसी शक्तियां आ गई हैं, जिनके कारण आपके घर में लड़ाई होती रहती है, पति-पत्नी में बनती नहीं हैं, तो दोस्त आज जो टोटके हम आपको बताने जा रहे हैं, वो आपकी सारी समस्याओं का समाधान कर देंगे दोस्तों, नीम्बू का इस्तेमाल न सिर्फ स्वाध को बढ़ाने के लिए होता है, बलकि स्वास्थ्य की दृष्टी से भी नीम्बू बहुत ज्यादा लाब दायक होता है साइन्स की लैंग्वेज में कहें, तो नीम्बू में विटमिन सी बहुत ज्यादा मात्रा में होता है अगर आपको एसिडिटी की प्रॉब्लम है, पेट खराब रहता है, तो नीम्बू में राम बान की तरह काम करता है नीम्बू के अंदर इतनी ताकत होती है कि वह एक से एक बड़ी समस्या को चुटकियों में खत्म कर सकता है आपकी कई परेशानियों को, कई बाधाओं को एकदम हमेशा के लिए आपके पास से हटा सकता है तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपका जीवन सुखमय तरीके से गुजरें, आपके जीवन में कश्ट कम हो, आपके उपर माता लक्षमी का आशीरवाद हो, भगवान भोलेनाथ आपको आशीरवाद दें, तो इस वीडियो को बिना भगाएं अंत तक देख लें क्योंकि इस वीडियो में आज आपको पता चलेगा कि कैसे नीबू के दस उपाय करके आप अपने जीवन की हर परेशानी को खत्म कर सकते हैं, एक-एक उपाय के बारे में हम बताने जा रहे हैं, तो बहुत गंभीरता से इस वीडियो को पूरा देख लें, क्योंकि कई अगर आपने एक पॉइंट भी मिस कर दिया, तो आप अपना ही नुकसान कर लेंगे, हम ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए इसलिए लेकर आते हैं, क्योंकि हमारा एक ही मकसद है, जब ही जनकल्यान अगर हमारी कोशिश से किसी एक इनसान का भी भला हो जाता है, तो हम अपने आपको बहुत सौ भाग्यशाली समझेंगे, तो पहले आप कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिख दें, क्योंकि अगर भगवान भोले नात ने किसी को आशीरवाद दे दिया, तो काल भी उसका कुछ बिगाड नहीं सकता है, तो आखिर नीम बू के कौन से, वह दुकाने होती हैं, उन सब में नीमबू, और में टंगे हुए होते हैं, इसका मुख्य कारण क्या है? आज हम आपको बता देते हैं, देखिए कहां जाता है कि कुछ पेड़ पौधों में, उनके फल फूलों में अनेक सारे प्राकृतिक गुण होते हैं, जैसे जब भी लू चलती है, और आप अपनी जेब में प्याज रख लेते हैं, तब आपको लू नहीं लगती है, या जहां पर ज्यादा गर्मी होती है, वहां पर प्याज रखते हैं, तो प्याज गर्मी को सोख लेता है, अगर आपका व्यापार अच्छा चल रहा है और कोई आपकी दुकान पर नजर लगा देता है, आपके कारोबार पर नजर लगा देता है, तो उसका बुरा असर आपके कामकाज पर पढ़ता है. कहां जाता है कि बुरी नजर से हरा पेड भी सूख जाता है. इसी तरह से जो चलता, दोडता व्यापार होता है, वह तक बंध हो जाता है. अगर किसी व्यक्ति ने आपके उपर नजर लगा दी, तो इसलिए लोग अपनी दुकान में नीमबू और मिर्च लगा कर रखते हैं। इसका मुख्य कारण हिंदू पुराणों में बताया गया है कि नीमबू का खटा और मिर्च का तीखा गुण बुरी नजर वाले व्यक्ति के एकाग्रता को भंग कर देता है, जिससे वो अधिक समय तक खुद को प्रभावशाली नहीं रख पाता है। आत्मा आपके पीछे लगवा रहा है और अगर आपने पहले से ही निमबू टांग रखा है तो यह सारा प्रभाव उल्टा उसके उपर बढ़ जाएगा और वो बरबाद हो जाएगा। इस बारे में साफ साफ लिखा हुआ है कि जिस घर परिसर में निमबू का पेड़ होता है, वहाँ पर नकारात्मक उर्जा कभी भी खुद को सक्रियन नहीं कर पाती है। निमबू के आसपास का वातावरण शुद रहता है। निमबू घर के वातावरण को सकारात्मक शक्तियों से भर देता है। अगर किसी व्यक्ति के घर में नकारात्मक शक्तियों का वास हो चुका है, तो यकीन मानिये, उसके घर की कभी बरकत नहीं हो सकती है। उस घर के लोग आपस में लडाई करते रहेंगे। धना आने के सारे मार्क बंध हो जाएंगे, घर के खर्चे बढ़ जाएंगे, कर्ज के माया जाल जाल में फंस्ता चला जाएगा। लेकिन अगर आपके घर पर नीमबू का पेड हैं, तो आपके घर में सिर्फ सकारात्मक शक्तियां आएंगी, आपके घर का वातावरन बहुत अच्छा बना रहेगा, घर के लोगों में हमेशा बनी रहेगी, सरल भाशा में समझें, तो आपने भी देखा होगा, कई ऐसे घर होते हैं, जहां परिवार के लोगों में आपस में लडाईयां होती रहती हैं, घर में बरकत नहीं होती है, और जिस घर की बरकत नहीं होती है, वह घर कभी भी आगे नहीं बढ़ पाता है, इसके लिए सबसे बड़ा उपाय जो माना गया है वास्तुदोश को मिटाने के लिए वह है नीमबू के पेड़ का, मतलब अगर आपके घर में नीमबू का पेड़ है, चाहे गमले में लगा लें, चाहे अपनी जमीन में लगा लें, आपके घर में कभी नकारात्मक शक्तियों का वास नहीं होगा. और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके घर परिवार पर किसी ने काला जादू करवा दिया है तंत्र मंत्र करवा दिये हैं आप बहुत परेशान हो चुके हैं घर की लड़ाई कर कर्ज को देख देख कर तब आपको हम बताने जा रहे हैं वो सुनियेगा पहले तो आप लोग हो सके तो नीमबू का पेड लगा दीजिए लेकिन वो रातो रात तो नहीं उगता तो इसका दूसरा उपाय यह बताया गया है हिंदू पुराणों के अंदर कि आपको अपने घर के चारों कोनों में देखें नीमबू रखना है आपको उल्टी दिशा में मतलब दिशा से साथ चक्कर मार में हैं और यह शनिवार के दिन करना है फिर यह नीमबू ले जाकर किसी नदी या तालाब में बहा देना है यह चार नीमबू नदी या तालाब में आप बाहर ये आपके घर में जो भी गलत प्रभाव था, बुरी नजर थी, मंत्र तंत्र, जादू टोना किसी ने करवा दिया था बुरी, आत्मा भी नकारात्मक शक्तियों का वास था, वह सब कुछ खत्म हो जाएगा, उन्ही नियमों के साथ वह चला जाएगा वह नीबू अपने आप में इतनी ताकत रखते हैं कि वो अपने आप में उन्नकारात्मक शक्तियों को सोख लेते हैं और अपने साथ बहा कर ले जाते हैं इसलिए कोशिश कीजिए कि तालाब या बहती नदी में ही ने बहाएं तीसरा प्रयोग है, सफलता पाने के लिए अगर आप नौकरी की तयारी कर रहे हैं, नौकरी नहीं मिल रही या नौकरी कर रहे हैं, आपको प्रमोशन नहीं मिल रहा, आप कर्ज के जाल में फंसे हुए हैं तो अब आपको एक चीज हम बहुत आराम से समझा नहीं जा रहे हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा, और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो वीडियो को तुरंत लाइक कर दीजिएगा. दोस्तों, अगर आप अपने जीवन में बहुत महनत करते हैं, लेकिन आपको महनत की अपेक्षा उचित्फल नहीं मिल पा रहा है, अब आप ठक चुके हैं, आप नौकरी मिलने की उम्मीद कर रहे हैं, लेकिन आपको नौकरी नहीं मिल पा रही है, आप इंटर्वियो में जाएं तो आप एक नीम्बू ले लें, चार ले लें, हनुमान जी के मंदिर में जब आप प्रवेश करें तो नीम्बू में चार लोगों को गार्ड लें और वहाँ पर बैठ जाएं, पाल्थी मार कर आराम से बैठ जाएं और हनुमान चालीसा का पाठ करें, पाठ करते अगर आपका मंगल अच्छा नहीं चल रहा था, वो अच्छा हो जाएगा, नौग रहे आपका साथ नहीं दे रहे हैं तो आपका साथ देना शुरू कर देंगे, दुरभाग्य जो आपके पीछे पड़ा था, वह सौ भाग्य में बदल जाएगा का, लेकिन हनुमान चालीस अगर आप हनुमान जी महाराज के सामने जाकर इतना प्रयोग कर लेते हैं, तो यकीन मानिये, अगर आप कमपेटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको नौकरी मिल सकती है, नौकरी कर रहे हैं तो प्रमोशन मिल सकता है, हर तरह की सफलता मिल सकती है, जिसके लिए आप त जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा, अब चोथा उपाय बताते हैं, अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है, या ब में बड़े बुजर्ग हैं, और ऐसा लगता है उनमें से किसी को किसी ने लगा दी, जिसके कारण उसकी तबियत खराब रहती है, तो एक नीमबू लीजिए, पीडित के सर के उपर से साथ बार घुमाईए, सिर्फ एक ही नीमबू लेना है, फिर ऐसे चाकू को ले वह नीमबू अपने साथ उधार ले जाएगा, आपके उपर से नजर पूरी तरह से उतर जाएगी, पांचवाँ वास्तु शास्त्र के अध्ययन नंबर 31 में साफ साफ लिखा हुआ है, व्यापार में लाब दिलाता है, नीमबू इस अध्याय को अगर आप पढ़ते हैं, तो आप जान पाएंगे कि नीमबू का अगर आप सही तरीके से प्रयोग करते हैं, तो आपको अपने व्यापार में व्रिध्धी देखने को मिलेगी, कई लोग व्यापार जो करते हैं, उनका व्यापार जब चल रहा होता है, तो कई बार लोग नजर लगा देते हैं, जिस सुबह के समय यह प्रक लिया कीजिए, और शाम के समय उन चार भागों को उठा लीजिए, सुबह के वक्त आप दस बजे या ग्यारह बजे भी कर सकते हैं, शाम को साथ बजे के बाद आपको उठाना है, इनको अलग-अलग चार लाल कपड़े में बांधना है, और ले जाक किसी भी नदी में बहा देना है, उसे यह होगा कि जो आपकी दुकान पर किसी ने नजर लगा दी थी, आप लोग दंग आ गए थे, कि आपकी दुकान नहीं चल रही है, और अब इतना प्रयोग कर लेते हैं नीम्बू के साथ, तो यकीन मानिये वो जो नजर लगी हुई थ जो नकारात्मक शक्ती आपके पीछे पड़ गई थी, वो आपसे दूर हो जाएगी, इतना प्रयोग करने के बाद आपकी दुकान से नजर हट जाती है, आपका व्यापार घोडे की तरह दोडने लग जाता है, यह वास्तु विज्ञान में भी ली, क्या हुआ है, चठा भाग्य को चमकाने का उपाए, दोस्तों, अगर आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा, आप ठक चुके हैं, भाग्य का साथ न मिलने से आप बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन आपको उचित परिणाम ठीक से नहीं मिल पा रहा है, तो यकीन, मानिये किसी न किसी ने आपके उपर टोटका करवा रखा है, आप नौकरी की तैयारी करकर के ठक चुके हैं, फिर भी आपको नौकरी नहीं मिल रही है, और इस तरह की बातें रोजाना हो रही है, आप बहुत परेशान हो गए हैं, शादी नहीं हो पा रही है, व्यापार न नहीं पा रहा है, आप लोगों को कुछ नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव दिख रहा है, आपके अंदर नकारात्मक शक्तियों का वास होता चला जा रहा है, तो सिर्फ आपको एक नीमबू लेना है, उसको गंगा जल से अच्छे तरीके से धो लेना है, इस नीमबू को धो नौकरी की तैयारी करने के लिए जा रहे हैं, इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, तब इस नीमबू को अपने बैग में रख लीजिए, अपने पर्स में रख लीजिए, अपनी जेब में रख लीजिए, आपको यह पेपर देने जा रहे हैं, हैं, तब तो यह सब अंदर ले जाने नहीं देते हैं, तो अपने बैग में रखकर ले जाईएगा, यकीन मानिए, जो दुर भाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ था, वो आपके भाग्य के रूप में बदल जाएगा, अगर आप नौकरी के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, तो आपका वहाँ पर सिलेक नमा, ये एक ऐसा जब है जिससे मान लीजिये, अगर आपका मंगल कमजोर था, वह मंगल तुरंत मजबूत हो जाएगा, लेकिन इसका आपको 108 बार जाप करना होगा, क्योंकि हनुमान जी महराज को 108 अंक बहुत पसंद है, 108 कोई भी क्रियाएं आप हनुमान जी के लिए कर सातवा है, रोग से मुक्ति हे तु, यह अध्याय आपको वस्तु घ्यान के 41 नमबर पेज पर मिल जाएगा, अगर आपके घर में कोई ऐसा रोगी व्यक्ति है, जो दवाई करा करके ठक गया है, अस्पताल जाकर चिपक गया है, और उसका रोग ठीक नहीं हो रहा है, वह प पीडित व्यक्ति के ऊपर से नीमबू को साथ बार उतरना है, सर से लेकर पाव तक एक नीमबू को साथ बार उतरना है, फिर एक को लेना है, उस जगह को 21 बार उतरना है, ध्यान रखिए, यह सारी प्रक्रिया जो आप करेंगे, शाम के वक्त होनी चाहिए, शनिवार के दि अब आपको उस नीम्बू के चार टुकडे करने हैं और किसी चौराहे पर जाना है जहांपर चार रास्ते हो दाहिने बाएं आगे पीछे अब वहां पर अलग-अलग दिशाओं में उन नीम्बू के चार टुकडों को भेंट देना है और रात के वक्त ही करना है मतलब साथ बजे ये प्रक्रिया करिए नौ बजे इस नीम्बू को ले जाकर फेंक दीजिए अगर आप इतना कर लेते हैं तो रोगी के उपर अगर कोई बुरी आत्मा का वास होगा मान लीजिए किसी ने तंत्र मंत्र करा रखा होगा आपके घर के बच्चे के उपर आपके उपर या किसी के उपर भी तो वह नकारात्मक शक्तियां उस पर से अपना असर डालेंगी वह व्यक्ति ठीक हो जाएगा रोगी अगर ऐसा व्यक्ति है जिसके उपर बुरी आत्मा ने अपना वास कर रखा है तो वह आत्मा जरूर उसका पीछा छोड़ देगी दोस्तों य ये सारी बातें आपको कहीं जाने को नहीं मिलेंगी लेकिन हम सिर्फ इसलिए आपको बता रहे हैं कि आपका भला हो सकें एक नीम्बू के बारे में आप लोग सोच लीजिए कितना ताकतवर होता है नीम्बू इसी कारण पुराने समय के जो साधू संत महात्मा होते थे वो नीम्बू को जरूर अपने पास रखते थे कि कब कहा नीम्बू की जरूरत पर जाएं और नीम्बू से उस मंत्रतंत्र को हटा लिया जाए अब आठवा उपाय आपको बताने वाले हैं संतान प्राप्ति हेतू दोस्तों ये बहुत कम लोगों के लिए होता है लेकिन फिर जानलें मान लीजिए आपको संतान नहीं हो रही है कोई एसी महिला है जो बांज है जो इस वीडियो को देख रही है उनकी संतान नहीं है संतान के लिए उपाय करके ठक चुकी है तो ये उपाय लिख लीजिये ही कागज पर उत्तरा-फाल गुनी-नकशत्र एक ऐसा समय होता जिसे बहुत शुभ माना गया है निसंतान लोगों के लिए, अगर आप इस दिन नीमबू के पौधे की जड़ तोड़ कर लाती हैं और देसी गाय के दूध में मिला कर पी लेती हैं, तो निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ती होगी, बहुत विद्वान, गुणवान संत की प्राप्ती होगी, अगर आप अनेक कोशिशें कर ठक चुके हैं, लाखों रुपे खर्च कर चुके हैं, यकीन मानिये, सिर्फ एक प्रक्रिया, ये कर लीजिए, आपके जीवन में आपको संतान की प्राप्ती अवश्य हो जाएगी, लेकिन ये उपाय किसी विशे शद् करें, क्योंकि हर व्यक्ति के शरीर की प्रक्रती अलग किस्म की होती है, तासीर अलग-अलग होती है, हुआ है अकस्माद धन की प्राप्ती, अचानक रुपईय की प्राप्ती का उपाय मतलब कह लीजिए, आपको कहीं से एकदम से रुपईय मिल जाएं, आप काला बाजार आप जंगल में गाय चराने जाते हैं, खेतों में काम करते हैं, जो भी हो, अगर आप ये प्रक्रिया कर लेते हैं, जो हम आपको बताने जा रहे हैं, तो यकीन मानिए, आपको कही न कहीं से रुपए जरूर मिलेंगे, नौकरी में कहीं से एकदम से रुपए आ जाएगा, या उसको अपने उपर से हर शनिवार को, मतलब ये प्रक्रिया आपको 41 शनिवार तक करनी है, अपने उपर से शाम को एक नीम्बू 7 बार घुमाना है, लगातार 41 शनिवार तक आपको 7 बार घुमा लेना है, फिर उसको एक लाल कपड़े में बांधना है, और किसी पीपल के के नीचे नीबू काटना है, अगर आप सिर्फ इतना कर देते हैं, और आपकी किस्मत हलका सा भी साथ देती है, भाग्या आपका साथ देता है, तो यकीन मानिये आपको एकदम से कही ना कहीं से रुपया मिल जाएगा, आपका 60 बाजार में रुपया दुगना हो जाएगा, जो लोग नौकरी कर रहे हैं, उसी में से कहीं से आपको कमीशन मिल जाएगा, कुछ ऐसा हो जाएगा, या फिर आप लोगों की प्रॉपर्टी इतने बड़े दामों में बिक जाएगी, जिसका आपको अंदाजा ही नहीं था, तो यह अगर आप कर लेते हैं, 41 शनिवार अपने उपर से साथ बार नीमबू घुमा कर पीपल के पेड़ के नीचे गाते जाते हैं, तो यकीन मानिये, आपको अकसमात धन की प्राप्ती होना तय है, अब दसवां उपाए, मृत्यू को चकमा देने का दोस्तों, अगर आप लोग सफर पर जा रहे हैं, जैसा आप भी जानते होंगे, कई लोग ट्रैवल्स का काम करते हैं, कई लोग घर के काम से, बाइक से, मोटर साइकल से, कार से जाते रहते हैं, तो घर से निकलते वक्त एक नीमबू लीजिए, और जब आप बाइक या कार चलाने वाले हैं, उसके आगे रखकर अपनी गाड़ी को उस जी के उपर से गुजरते हुए निकल जाईए, ऐसा गुजारी है कि नीमबू पूरी तरह से भर जाए, मान लीजिए, उस दिन अगर आपके उपर किसी भी तरीके का एकसीडेंट लिखा होगा, ऐसी कोई अन्होनी लिखी होगी, तो वो टल जाएगी दोस्तों, ये सारी बाते चान बीन के हम लोग आपके लिए लेकर इसलिए आए हैं ताकि आपका भला हो सकें, लेकिन बदले में आपसे इतना निवेदन तो हम कर ही सकते हैं कि कमेंट बॉक्स में ओम नमशिवाय जय शनिदेव लिखना बिलकुल न भूले, उम्मीद करते हैं आपको जानकारी धन्यवाद